तो Java लैंग्वेज सीखने की सीरीज में हम लोग इनकैप्सुलेशन देख रहे हैं और आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जहाँ पे हम लोग यूज करने वाले हैं constructor, getter setter और एरेज साथ में। इसी को आप बोल सकते हो रन टाइम पे एरे के फॉर्म में यूजर से इनपुट लेना। ओके, तो ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं ना कॉन्सेप्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, जहाँ पे हमें कॉम्प्लेक्स डेटा को हैंडल करना हो और मोर देन वन डेटा को हैंडल करना हो, मोर देन वन ऑब्जेक्ट को हैंडल करना हो। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग स्क्रैच से सारी चीज़ें करेंगे। एक हम लोग सबसे पहले क्लास बना लेते हैं, इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, आप बैकअप ले लेना इस चीज़ का। तो यहाँ पे इससे पहले वो सारे वीडियोज़ आप ज़रूर देखें जहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से बता रखा है इनकैप्सुलेशन के बारे में। तो यहाँ पे हमने ले लिया encapsulation, public static void main finish. तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एक क्लास ले लेते हैं। हम लोग क्या करेंगे, getter setter मेथड बनाएंगे, constructor बनाएंगे और वैल्यू को सेट गेट कर लेंगे। साथ ही में हम लोग एरे के through more than one data को डिस्प्ले करवाएंगे। वो कैसे होगा वो देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टूडेंट्स दो ही डेटा लेंगे जो हम लोग लास्ट टाइम किए थे। इंट आईडी ले लिया और एक ले लेते हैं string name. Getter setter method कैसे बनाना है वो मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पे मैंने ले लिया प्राइवेट। लास्ट वीडियो में I think private keyword हमने यूज नहीं किया था, तो उसे आप यूज कर लेना। यहाँ पे भी लिया प्राइवेट। ऑल राइट, अब यहाँ पे देखिए getter setter मेथड में हमने चूंकि देख रखा है कि getter setter मेथड कैसे बनाते हैं, तो यहाँ पे जो हमें इक्लिप्स बना के देता है ना उसे हमें यूज कर लेना है। तो यहाँ पे जनरेट getter setter कर लेना है, दोनों में लगाने हैं जनरेट। अब वो क्या करना है, सोर्स में जाना है राइट क्लिक करके और getter setter मेथड जनरेट कर लेना है। तो ये हमको डायरेक्ट जनरेट करके दे देता है। ठीक है, हमें लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है, यहाँ पे हमारा टाइम सेव हो जाता है। और constructor इससे पहले बनाना है तो यहाँ पे कर्सर को आपको पहले रखना है, राइट क्लिक करना है, यहाँ पे सोर्स में जाना है और यहाँ पे देखिए जनरेट constructor यूजिंग फील्ड्स, तो फील्ड्स पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए दोनों में लगाना है जनरेट, देख रहे हो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सुपर कीवर्ड देता है। ठीक है, तो ये भी हमें यूज कर लेना होता है। तो ये हो गया, ये मैंने आपको बता रखा है। ठीक है, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, मोर देन वन डेटा भेजना है, मतलब फाइव स्टूडेंट्स का डेटा हमें भेजना है। तो उसके लिए यहाँ पे हम लोग यूज कर लेंगे एरे। तो एरे के लिए यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, क्योंकि हमें फाइव स्टूडेंट्स का डेटा भेजना है तो यहाँ पे आप स्टूडेंट्स का ही ऑब्जेक्ट बनाओगे, स्टूडेंट्स एस, और यहाँ पे एरे के फॉर्मेट में न्यू स्टूडेंट्स।
ठीक है, और यहाँ पे हमें फाइव स्टूडेंट्स का डेटा चाहिए। ऑल राइट, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट बन गया एस। ठीक है, आप चाहो तो एस वन भी ले सकते हो। और यहाँ पे हमें क्या करना है, यूजर से इनपुट में लेना है रन टाइम पे। तो उसके लिए यहाँ पे आप क्या करोगे, लूप लगाओगे for int i equals to zero i less than s dot length, जो एस का लेंथ है, या तो यहाँ पे आप हार्ड कोडेड कर सकते हो आई प्लस प्लस कर ब्रैकेट एंटर। ऑल राइट, अब यहाँ पे देखिए, आप चाहो तो वेरिएबल को बाहर रख सकते हो या फिर आप अंदर ही रख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे सपोज हमने एक ले लिया आईडी, तो इंट आईडी इक्वल्स टू हमें क्या करना है, यूजर से लेना है। तो उसके लिए मैंने आपको बताया था स्कैनर कीवर्ड यूज करते हैं। तो scanner scan equals to new scanner और यहाँ पे system dot in. All right, और स्कैनर जो है वो हमें इंपोर्ट करवानी होती है कहाँ से, जावा डॉट यूटिल से। तो import Java dot util. All right, तो स्कैनर इंपोर्ट हो गया, स्कैन को लिया, स्कैन हमारा वेरिएबल है, यहाँ पे स्कैन डॉट नेक्स्ट इंट, ठीक है, नेक्स्ट इंट से हमें बेसिकली इंट वाला वैल्यू मिल जाएगा। ऑल राइट, उसके बाद यहाँ पे हमें लेना है स्ट्रिंग। तो स्ट्रिंग के लिए यहाँ पे आप क्या करोगे, अब देखिए यहाँ पे सपोज यहाँ पे हमने लिखा स्ट्रिंग नेम और यहाँ पे कर लिया स्कैन डॉट नेक्स्ट लाइन। अब देखिए जब हम लोग ये नेक्स्ट लाइन होता है, ठीक है, जब हम लोग यहाँ पे कोई आईडी लेते हैं, मतलब कोई भी इंट वैल्यू ले लिया, फ्लोट वैल्यू ले लिया, और उसके बाद यहाँ पे हमने स्ट्रिंग को यूज करना चाहा, ठीक है, तो स्ट्रिंग को जब हमने यूज करना चाहा तो उसके लिए यहाँ पे आप पहले लिख लेते हो स्कैन डॉट जो आपका वेरिएबल नेम है और यहाँ पे नेक्स्ट लाइन, ये आपको देना होता है, तभी वो स्ट्रिंग को रीड कर पाता है, ठीक है, ये आपको लिखना होता है, तभी यहाँ पे आप वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हो। तो इसलिए आप ट्राई कीजिएगा स्कैन डॉट नेक्स्ट लाइन लेने का, अदरवाइज आपका सही सा आउटपुट नहीं आएगा, ठीक है। तो ये हमने दो बना लिया। अब हमें क्या करना है, constructor को कॉल करवाना है। वैसे तो constructor अपने आप कॉल होता है, लेकिन यहाँ पे इस मेथड के थ्रू हमें क्या करना है, बार बार रन टाइम पे इसको क्रिएट करना है। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, एस ऑब्जेक्ट बनाया है, इक्वल्स टू न्यू कीवर्ड के हेल्प से हम लोग वैल्यू को असाइन करेंगे। अभी हमने वैल्यू को असाइन नहीं किया है। याद है यहाँ पे हम लोग क्या करते थे, न्यू स्टूडेंट और यहाँ पे हम लोग पैरेंथेसिस में डेटा भेजते थे, लेकिन चूंकि हम लोग रन टाइम पे यूजर से वैल्यू ले रहे हैं तो रन टाइम पे भेजने के लिए यहाँ पे न्यू स्टूडेंट ठीक है। और यहाँ पे क्या क्या भेजना है हमें, जितनी बार यहाँ पे लूप चलेगी उतनी बार वैल्यू असाइन हो जाएगी। तो यहाँ पे हमें एक भेज लेना है आईडी और एक भेजना है नेम, ऑल राइट। और चूंकि ये एरे है तो यहाँ पे आपको एस आई लेना है। तो कहने का क्या मतलब है, जब फर्स्ट बार कॉल होगी मेथड या फिर फर्स्ट बार लूप चलेगा तो उस केस में यहाँ पे एक स्टूडेंट है suppose S zero, S zero वाले इंडेक्स में जितने भी उसकी वैल्यू है ना आईडी नेम, वो सारा एस जीरो पे असाइन हो जाएगा। उसके बाद वन चलेगा तो एस वन पे आईडी नेम असाइन होगा, उसके बाद टू चलेगा तो एस टू पे असाइन होगी value, S to I D और S two name, all right. तो इस तरह हमारा टोटल फाइव डेटा स्टोर हो जाएगा। ओके, अब इसी को हमें प्रिंट करवा लेना है, तो आप लूप लगा लीजिए सेम वही, और यहाँ पे हमें प्रिंट करवानी वैल्यू, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो S Y S O control space, यहाँ पे एल एन नहीं लेते हैं, यहाँ पे कर लिया क्या आईडी, और आईडी में यहाँ पे सपोज हमने कॉल करवा लिया, एस के थ्रू करवाना है तो S I dot get I D, all right. चूंकि हमें वैल्यू गेट करना है तो गेट यूज होगा ना, और सेट मैंने आपको बताया था कि जब आप कुछ कॉन्फ़िगर करते हो रन टाइम पे, और यहीं पे कॉपी कर लिया, कंट्रोल we, name वाला भी यूज कर लेते हैं, तो यहाँ पे नेम और S I dot get name, all right. आप देखिए जब हम लोग नेक्स्ट लाइन में आएंगे एक बार प्रिंट होने के बाद, तो यहाँ पे एक स्पेस ले लेते हैं, तो S Y S O control space, और यहाँ पे ब्लैंक रख सकते हो या फिर यहाँ पे क्या कर सकते हो, एल एन यहीं पे ले सकते हो। तो इससे क्या होगा, जब ये वैल्यू प्रिंट होगी ये भी उसी लाइन में प्रिंट होगी, जब नेक्स्ट लाइन में जाएंगे हम लोग तो यहाँ पे एल एन हमने यूज किया हुआ है तो इसकी ज़रूरत नहीं है। ओके, तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसको रन करते हैं, रन एज जावा एप्लीकेशन। आप देखिए यहाँ पे आप मैसेज प्रिंट करवा सकते हो, प्लीज़ एंटर वैल्यूज। तो यहाँ पे जो सीक्वेंस है ना उसी को मेंटेन करना है आपको, आईडी और नेम। तो यहाँ पे हम लोग वैल्यू एंटर करते हैं, सबसे पहले एंटर करते हैं वन जीरो वन, यहाँ पे संजीत, दूसरा कर लिया वन जीरो टू, यहाँ पे सपोज कर लेते हैं रोहित, फिर थर्ड में वन जीरो थ्री, क्योंकि फाइव डेटा एंटर करना है ना, तो यहाँ पे कर लिया रेशमा, और यहीं पे एक कर लेते हैं वन जीरो फोर, यहाँ पे कर लिया रवि, और वन जीरो फाइव यहाँ पे कर लेते हैं सन्नी।
ओके, एंटर, देख सकते हो आईडी नेम, थोड़ा यहाँ पे स्पेस रह गया, आप चाहो तो ले सकते हो। तो आईडी यहाँ पे प्रिंट हो गया, नेम प्रिंट हो गया, फिर यहाँ पे आईडी नेम, आईडी नेम, देख रहे हो जितनी बार कॉल होगी ना ये उतनी बार वैल्यू असाइन होगी। तो ये हो गया आपका S zero dot I D, ये हो गया S zero dot name. For example यहाँ पे सपोज आपने लिया ये लूप, सपोज आप नहीं चलाते हो, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको अलग से करके दिखाता हूँ। सपोज यहाँ पे आपने कॉपी किया, यहाँ पे कर लिया कंट्रोल वी, और यहाँ पे सिंपली आपने प्रिंट करवाया एस जीरो, यहाँ पे एस जीरो, तो आउटपुट क्या आना चाहिए आपका वन जीरो वन और संजीत, यही आना चाहिए ना इसमें। ये एस जीरो है, एस वन है, एस टू है, एस थ्री है, एस फोर है। ओके, तो एस जीरो यहाँ बेसिकली आपका ये वाला प्रेजेंट कर रहा है, तो ये हमें प्रिंट करवाना है। तो देखिए यहाँ पे कैसे करते हैं, उसके लिए यहाँ पे एक स्पेस भी ले लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक स्पेस लीव कर लेते हैं, S Y S O control space, ताकि हमारा स्पेस यहाँ पे मेंटेन हो। और यहाँ पे आप चाहो तो इसको कॉपी कर सकते हो एक ही बार, आप डायरेक्टली कंट्रोल we कर सकते हो रन टाइम पे, इसी को बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो रन एच जावा एप्लीकेशन, अब यहाँ पे देखिए कंट्रोल we किया, एंटर किया, देख सकते हो आईडी 101 नेम आ गया, फिर 102 रोहित आ गया, रेशमा, रवि, सनी, और यहाँ पे फर्स्ट वाला डेटा ही शो हो रहा है। ओके, तो ये S zero, S one, S two, S three और एस फोर, तो ये हो जाते हैं आपके रन टाइम पे constructor मेथड को यूज कर लेना, एरे को यूज कर लेना, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। यदि आप जावा PlayList वाला वीडियो देखोगे, एक मैंने वीडियो बना रखा है Competitive Programming के नाम से, टोटल 33 वीडियोज होंगे, वो वाला PlayList देखोगे तो उसमें ज़्यादातर हमने जो कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम कर रखा है, जहाँ पे आपका टी सी एस या फिर एस एन जैसे कंपनी में पूछे जाते हैं, वहाँ पे मैंने अच्छे से बता रखा है। तो वहाँ पे आपको ये ज़्यादातर मिलेंगे, getter setter, constructor, object pass कर लेना मेथड को कॉल करवा के, इसको हम लोग और कॉम्प्लेक्स करेंगे आने वाले वीडियो में। लेकिन जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है वो आप जरूर रीड कीजिए, अदरवाइज आपको कॉम्प्लेक्स लगेगा चीज़ें, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे getter setter में थोड़ा आपको कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा यदि आप फर्स्ट टाइम देख रहे होगे, लेकिन जब आप स्टार्टिंग से देखोगे जो मैंने आपको बता रखा है तो आपको सारी चीज़ें ईजी लगेगी, ठीक है। तो ये था हमारा getter setter method with constructor और एरे। तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.